हाई गाईज वेलकम बैक टू दे चैनल मैं हूँ खुसरो और आप देख रहे हैं टेक नाइट LG ने आज अपने तीन स्मार्टफोन को इंडियन मार्केट में लॉंच किया है LG W41, LG W41 Plus, LG W41 Pro इतीन स्मार्टफोन जो हैं वो बजट सेग्मेंट के स्मार्टफोन हैं जिनको आज LG की तरफ से इंडियन मार्केट में लॉंच किया गया है काफी बड़ी है डिजाइन और बहुत अच्छे स्पेसिफिकेशन के साथ ये फोन आते हैं ताके आने वाले वीडियो की सारी नोटिफिकेशन आपको मिल जाएं तो गाइस विदाओर वेस्टिंग अनिमोर टाइम लेट सेट साड़ेड़ तो गाइस सबसे पहले बात करते हैं LG W41 के बारे में तो LG W41 के अंदर आपको 6.5 इंज का HD Plus डिस्पले मिलता है जो कि 720 x 1600 पिक्सल के साथ आता है और ये एक फुल विजन डिस्पले है फोन के आप अगर सामनी की तरफ देखेंगे तो आपको एक चोटा सा साइड में पंचोल डिजाइन दिखेगा और इस पंचोल डिजाइन के अंदर आपको 8 Megapixel का सेलफी कैमरा देखने को मिलता है बात करेंगर फोन के बैक साइड की डिजाइन की तो बैक साइड का डिजाइन भी काफी खुबसूरत और प्रीमियम सा बनाया गया है ग्रेडियंट फिनिश में यह फोन आता है दो कलर्स वरियंट में फोन अफिलेबल है एक तो लाइट ग्रीन और दूसरा ब्लू पीछे की तरफ आप देखेंगा बात करेंगर कैमरा इसकी तो इसके अंदर आपको चार कैमरा का सेटप मिलता है कौर्ड कीवबल देखने को मिलेगा आपको इन फोनों में प्रैंतर इसेंसर प्रोण को किस प्रोसेसर के साथ THAT किया गया है तो इसमें आपको 2.3GHz का сердцеड का Only 5 प्रोचेड बात करेंगर इस फोन के स्टोरेज की तो इसमें आपको चार sua गय霍म और nossas चार सी चार्जिंग का कनेक्टिविटी मिलती है और अगर कनेक्टिविटी की बात करूं में तो इसके अंदर आपको 4G कनेक्टिविटी मिलती है Bluetooth 5.0 मिलता है 5G फोन नहीं है यह और अगर बात करिया है इस फोन के प्राइस की कितने रुपए में यह फोन आपको मिलेगा तो W41 का प्राइस जो है वो है 13,490 रुपए बात करें अगर बाकी के दो फोन की तो बाकी के दो फोन में भी same to same specifications आपको मिलती है W41 Pro में और W41 Plus में exact same specifications आपको ही मिलती है बस फर्क है तो सिर्फ RAM का और storage का W41 Plus जो है उसमें आपको 4GB 128GB का storage मिलेगा और W41 Pro है उसके अंदर आपको 6GB 128GB का storage मिलेगा यानि कि इन storage के अलावा बाकी phones में इन तीनों में कोई भी difference नहीं है किसी तरह का सभी phones में आपको same display देखने को मिलेगा same cameras देखने को मिलेंगे same battery देखने को मिलेगी सारे features same connectivity वगरा भी same है और इसके अलावा weight वगरा जो भी है phone का 201 gram वो भी तीनों फोन का same to same है फर्क है सिर्फ फर सिर्फ storage और RAM में W41 plus का price 4GB RAM 128GB storage की वज़े से हो जाता है 14,490 रुपए वहीं W41 Pro के price की मैं बात करूं तो उसमें 6GB RAM 128GB storage मिलती है तो उसका price हो जाता है 15,490 रुपए यानि कि तीनों phones में सिर्फ 11,000 रुपए का difference है प्रोसेसर भी समें आपको same सारी की सारी specifications तीनों phone में LG ने same डाली है तो अब बात ही आती है सवाल ही आता है कि जब सारी specifications सेम है तो phone के नाम अलग-अलग हुआ है basically कोई भी company जब phone launch करती है guys तो आपको पता होगा अगर माल लिए company launch करती है एक phone जैसे POCO X3 की बात करोगा मैं तो POCO X3 जब launch हुआ था तो तीन variant में launch हुआ था 4GB, 6GB और 8GB यह RAM variant है storage सब में 108GB ती तो company ने phone का नाम एक है POCO X3 बस वहाँ पर variant अलग कर दिये लेकिन LG ने एक नई strategy अपना यह कुछ अलग तरीकी से इस बार phone को launch करना ही कोशिश किये जिससे की जादा phone दिखाई ने market में कि हाँ LG के phone है यह लेकिन phone एक ही है नाम अलग है और बाकी सारी specifications आपको same मिलेंगी सिर्फ और सिर्फ रैम और storage आप लोग एक बजट फोन देखना चाहना है जिसमें आपको 5000 एच की बड़ी वैट्री मिले 6.5 इंच का डिस्प्ले और quad camera का setup मिलें जिसमें 48 megapixel camera है तो आप इनमेंसे कोई भी phone खरी सकते हैं अगर आप चाहरे हैं कि ज्यादा RAM वाला तो आप LG W41 Pro को खरीच सकते हैं 15,490 में आपको quad camera का setup मिलता है और 6GB 128GB मिलती है USB Type-C Bluetooth 5.0 और 4G connectivity के साथ आपको यह phone मार्केट में मिल जाएगा तो आज की इस वीडियो में LG के फोन के बारे में बस इतना ही गाई अगर आप लोग वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो क करा दिए उसके बाद आप लोग के लिए good news लेकर आँगा मैं अपनी चैनल पर तो अगर आप लोग को वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीज़े है मैं आप लोग वीडियो में तब तक के लिए good bye